नमस्कार, स्वागत है आपका सरकार आपके साथ में। मैं हूं अंजू सिंह। सरकार आपके साथ एक ऐसा कार्यक्रम है जिसके माध्यम से आप किसानों तक विभिन्न योजनाओं के बारे में विस्तृत जानकारी पहुंचती है। साथ ही हम आपको ये भी बताते हैं कि कैसे कृषि में आप नई तकनीक का इस्तेमाल कर सकते हैं, कृषि और किसानों से जुड़ी हुई वेबसाइट, पोर्टल या फिर ऐप से कैसे आप लाभ ले सकते हैं। लेकिन आज का विषय है थोड़ा हटकर, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कृषि पर्यटन या फिर कहें एग्रो टूरिज्म के बारे में। क्या है ये पूरा कॉन्सेप्ट, कैसे इससे किसानों को भी लाभ होता है और इसके अलावा शहरी परिवेश में रहने वाले लोगों को प्रकृति के करीब जाने का मौका मिलता है। वो किसान और ग्रामीण गतिविधियों को और बेहतर तरीके से जान पाते हैं और इसके बीच में कड़ी बनती है एग्रो टूरिज्म या फिर कहें कृषि पर्यटन। तो आइए सबसे पहले इस पूरे विषय के बारे में समझते हैं हमारी इस रिपोर्ट में।
हमारे देश में कृषि पर्यटन में काफ़ी संभावनाएं हैं। देश में कुल छह दशमलव पाँच शून्य लाख गांव हैं। इसमें चौदह करोड़ से ज़्यादा किसान रहते हैं और इनमें लगभग सत्तर फीसदी से ज़्यादा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर हैं। ऐसे में कृषि पर्यटन गांव में रहने वाले लोगों के लिए आय का अच्छा जरिया साबित हो सकता है। वैसे तो गांव की सुंदरता को रोजगार से जोड़ने के लिए कृषि पर्यटन की शुरुआत की गई, लेकिन कृषि पर्यटन शुरू करने के पीछे और भी कई कारण समझ आते हैं, जैसे कृषि जोत का आकार छोटा होना, युवाओं का शहर की तरफ पलायन और जलवायु परिवर्तन के कारण खेती में आने वाली परेशानियां। इन्हीं सब कारणों को ध्यान में रखते हुए कृषि पर्यटन को बढ़ावा दिया जा रहा है। कृषि पर्यटन खासकर उन शहरी लोगों के लिए अच्छा है जिनका बचपन आमतौर पर घर की चार दीवारी में ही बीत जाता है। वे अनाज, सब्जियां और दूध उत्पादन की प्रक्रिया को भी नहीं जानते। ऐसे लोगों को कृषि पर्यटन खेती के पारंपरिक तरीकों को देखने, समझने का मौका देता है। कृषि पर्यटक स्थल पहाड़ी इलाकों में बनाए जा सकते हैं।
अगर मैदानी इलाके में कृषि पर्यटक स्थल बनाना चाहते हैं तो वहाँ की संस्कृति, पार्क और देसी तरीके से मिट्टी और बांस के बने आवास और खाने की सुविधा करनी चाहिए। कृषि पर्यटन स्थल बनाते समय कुछ जगहों को दृश्य स्थल में बदलकर वहां पर खेती के पुराने तरीकों और मशीनों का म्यूजियम बना सकते हैं। इसके अलावा कृषि पर्यटक स्थल पर आने वाले पर्यटकों के लिए खेती, बागवानी और पशु उत्पादन से जुड़े कामों का प्रदर्शन भी कर सकते हैं। पिछले काफी समय में लोगों की आय भी बढ़ी है और घूमने का शौक भी बढ़ा है। ऐसे में आने वाले समय में कृषि पर्यटन बहुत बड़ा विकल्प बन सकता है, जो न सिर्फ प्रकृति की गोद में जाने का मौका देता है, बल्कि ग्रामीण आबादी को रोजगार भी देता है।
तो जाना आपने कि कैसे एग्रो टूरिज्म काफ़ी तेज़ी से फल फूल रहा है और इसका विस्तार हो रहा है, किसानों को भी इससे कई तरह से लाभ हो सकता है। इसी के साथ ही यहाँ वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद विशेषज्ञ से जानेंगे इस विषय के बारे में और विस्तार से।
पुरानी कहावत है कि अच्छा स्वास्थ्य ही सच्चा धन है। कृषि स्टार्टअप की टीम इस बार आपको लेकर चल रही है दिल्ली के नवादा में।
अब फास्ट फूड भी होगा हेल्दी,
क्योंकि हम लाए हैं मैदा free, gluten free fast food. Rice और मिलेट्स के मिक्सचर के बने हुए हैं।
खा के देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा।
वाकई ये इतने यमी नूडल्स बने हैं।
मैं प्रभाकर, लेकर आ रहे हैं अपनी स्टार्टअप जर्नी।
मैं शेफ सतीश लेकर आ रहे हैं अपनी स्टार्टअप जर्नी।
देखिए कृषि स्टार्टअप हर शनिवार रात साढ़े नौ बजे और सोमवार शाम चार बजे सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं सरकार आपके साथ, जिसमें आज हम बात कर रहे हैं कृषि पर्यटन एग्रो टूरिज्म के बारे में। आइए अब आपको लेकर चलते हैं विशेषज्ञ के पास और जानते हैं इस विषय के बारे में और विस्तार से। कृषि पर्यटन या फिर कहें एग्रो टूरिज्म के बारे में विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कैलाश जाखड़ जी, जो कि कृषि विज्ञान केंद्र उजवा नई दिल्ली के प्रसार विभाग से हैं। आइए उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले कैलाश जी, स्वागत है आपका सरकार आपके साथ में।
नमस्कार जी।
जी, तो जैसे आज हम बात कर रहे हैं कृषि पर्यटन यानी एग्रो टूरिज्म के बारे में, ये पूरा कॉन्सेप्ट क्या है, क्योंकि इसमें कृषि भी है लेकिन पर्यटन भी है, तो इसे कैसे समझें?
जी मैम, आपने बहुत अच्छी बात की। इसमें कृषि कृषि मतलब किसान, पर्यटन पर्यटन मतलब अपने जो पर्यटक और पर्यटन हो गया। किसान हमारे राष्ट्र का गौरव है और पर्यटन हमारे राष्ट्र की पूंजी है। तो यदि ये दोनों चीज़ें एक साथ मिल जाए तो एक ग्रामीण अर्थव्यवस्था और देश की राष्ट्रीय पूंजी बढ़ाने में काफ़ी मदद, योगदान मदद कर सकते हैं। पर्यटन कई प्रकार के होते हैं। डेजर्ट पर्यटन होते हैं, समुद्री पर्यटन होते हैं, लोग पहाड़ों में जाते हैं घूमने के लिए। एक होता है ग्रामीण पर्यटन। ग्रामीण पर्यटन में क्या होता है कि जब ग्रामीण के अंदर कोई चीज़ फेमस है या वहाँ की कोई चीज़ पॉपुलर है तो उपभोक्ता व्यक्तिगत रूप से जाके वहाँ से खरीदता है और उनको पे करता है, तो वो ग्रामीण पर्यटन हो गया। ग्रामीण पर्यटन का ही एक रूप है और पर्यटन के नवीनतम परिकल्पना है कृषि पर्यटन। कृषि पर्यटन में क्या है कि ग्रामीण पर्यटन वाली उसके साथ साथ कृषि की विभिन्न गतिविधियाँ जुड़ जाती है, जिसमें क्या होता है शहर से विजिटर होते हैं जो कि फार्म पे जाते हैं, किसान के परिवार के साथ मिलते हैं, बातचीत करते हैं, उनके साथ खान पान करते हैं, उनकी जो भी चीज़ें गतिविधियाँ वो देखते हैं, वो क्या खेती के कार्य कर रहे हैं, उनके उनसे सीखने का उनको अवसर प्रदान होता है और प्लस उनसे उनके किसानों के कार्यों को सराहना करने का भी उनको मौका मिलता है।
जी
तो कृषि पर्यटन एक ग्रामीण लेवल का पर्यटन है जो किसानों से जुड़ा हुआ है।
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने बताया कृषि पर्यटन गांव से जुड़ा हुआ है, किसान से जुड़ा हुआ है, खेत खलिहान से जुड़ा हुआ है। और जब पर्यटन की हम बात करते हैं तो उसमें मकसद ये होता है कि आप जो भाग दौड़ भरी ज़िंदगी है उसमें कुछ ऐसे पल जी सकें, उससे दूर जा कर के सुकून भरे पल। तो जब कृषि पर्यटन की बात करते हैं तो क्या ये अन्य पर्यटक स्थल जो हैं उनसे कुछ भिन्न होता है? यहाँ कैसे उन सुकून के पलों को ढूंढा जा सकता है?
हम आज के टाइम पे बात करते हैं कि हमें एक स्वच्छ खाना, स्वच्छ वातावरण मिलना चाहिए। स्वच्छ खाना तो हमें कहीं से भी मिल नहीं पा रहा है। स्वच्छ वातावरण के लिए हम क्या पहाड़ों का रुख करते हैं, तो पहाड़ों का रुख करने के लिए वहाँ हम जाके समय बिताते हैं, लेकिन वहाँ पे भी जाके जो हम शहर में जो खाना खा रहे हैं, फास्ट फूड खा रहे हैं, वही वो जाके पहाड़ी क्षेत्र में ही खा रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
उसके बिल्कुल विपरीत कृषि पर्यटन है। कृषि पर्यटन में क्या होता है कि कोई भी शहर के लोग अपने भाग दौड़ भरी ज़िंदगी से या अपने डेली बच्चों के लाइफ से समय निकाल के गांव में विजिट कर सकते हैं, क्योंकि ये उन परिवार के लिए सबसे अच्छा रहता है जिनका परिवार जैसे उनकी फैमिली मेम्बर है, सदस्य हैं और बच्चे हैं, वो घर की चार दीवारी में ही बंद रहे बंद हो जाते हैं और उनको वो सब्जी खा रहे हैं, दूध पी रहे हैं, अनाज खा रहे हैं, उनका पता भी नहीं है उनकी क्या चीज़ है, वो पहचानते नहीं कि भिंडी का पौधा कैसा है, टमाटर का पौधा कैसा है, गेहूं का, धान का, दूध कैसे निकाल रहे हैं, बड़े भी नहीं जान रहे हैं।
जी जी। बच्चे क्या बड़े भी नहीं जानते कई।
तो इसका यदि हमें अवसर इससे सीखने का अवसर चाहिए तो ये है कृषि पर्यटन किसान के पास जाना पड़ेगा और ये वहीं से चीज़ सीखने को मिलेगी।
हम्म।
वहाँ पे वातावरण भी शुद्ध मिलेगा, सबसे अच्छी बात प्राकृतिक और जैविक उत्पाद वहाँ पे खाने को मिलेगा।
जी। जी जी।
बच्चे जो फास्ट फूड और जो परिवार वाले जो फास्ट फूड की तरफ भागते हैं वो वहाँ जाके वहाँ पे देसी खाना खाएंगे, देसी लस्सी पियेंगे, बैलगाड़ी के साथ सवारी करेंगे, वहाँ अपने खुद अनाज को बिल्कुल बारीकी से देखेंगे, किसान कैसे पानी दे रहा है, किसान का परिवार कैसे रह रहा है, उसके जीवन के बारे में वो जानेंगे।
जी। देखेंगे जी। हम्म हम्म।
और सबसे बात अच्छी कि वहाँ से पहाड़ी क्षेत्र से बंदा आएगा, अपनी यादें लेके आएगा घूम के कि मैं ये घूमी, फोटोग्राफ्स घूमी।
हम्म हम्म।
कृषि पर्यटन स्थल से किसान जो शहरी लोग हैं वो फोटो के साथ साथ खाने के लिए जैविक और प्राकृतिक उत्पाद भी लेके आएंगे, जान सकेंगे।
बिल्कुल, यानी प्रकृति को और करीब से जान सकेंगे। जी, जी, जी।
क्योंकि ज़्यादातर क्या है कि लोग जा जा ही नहीं पा रहे, पहुंच ही नहीं पा रहे ग्रामीण क्षेत्र में।
हम्म।
जो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं वो तो जा रहे हैं, लेकिन जो शहरी क्षेत्र में पले बड़े बड़े हुए हैं वो जा ही नहीं पा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो उनको यदि सीखना है, समझना है कि खेतीबाड़ी क्या है, हम बोलते हैं कि किसान अन्नदाता है, लेकिन वो अन्न कैसे देता है या कैसे उगाता है, उसके लिए हमें ग्राउंड लेवल पे किसान के पास पहुंचना ही पड़ेगा।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। कैलाश जी, जैसा कि आपने बताया कि आपको किसान तक पहुंचना होगा, ग्रामीण जो हमारे हमारा परिवेश है उसे हम बेहतर तरीके से एग्रो टूरिज़्म के माध्यम से समझ सकते हैं। लेकिन जब हम टूरिज़्म की बात करते हैं तो कुछ सुविधाओं की भी यहाँ पे आवश्यकता होती है ताकि जो सैलानी है आसानी से पहुँच सके, रहने की व्यवस्था हो या फिर जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो भी हो। क्या ये बिल्कुल जो गांव का परिवेश होता है बिल्कुल ऐसा होता है, या फिर जब आप टूरिज़्म के हिसाब से उसे डेवलप करते हैं, विकसित करते हैं, तो ये भी ध्यान रखते हैं कि जो बाहर से आया है उसे असहज ना हो और साथ ही सब चीज़ों को समझ भी सके, तो इन दोनों के बीच में सामंजस्य कैसे बिठाया जाता है?
जी, जैसा हम जानते हैं कि अपने लगभग पूरे देश भर में साढ़े छः लाख से अधिक गांव हैं, उसमें से चौदह करोड़ से अधिक किसान रहते हैं और उसमें से सत्तर प्रतिशत तो कृषि पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से आधारित रहते हैं।
बिल्कुल। किसान रहते हैं, जी।
लेकिन हमारे देश की विविधता बहुत अलग है, हर जगह हर राज्य में अलग अलग विविधता मिलती है। कहीं हिस्टोरिकल प्लेस है, कहीं धार्मिक जगह है। तो यदि इन जगहों को आइडेंटिफाई करके उन जगहों के पास यदि कृषि पर्यटक की स्थापना किया जाए और सरकार उस चीज़ को बढ़ावा दे, और जैसे कोई गांव फेमस है किसी चीज़ के लिए, यदि वहाँ पे यदि कृषि पर्यटन की स्थापना की जाए तो वो एक वहाँ के लोगों को रोज़गार देने के लिए अच्छा अवसर होगा। और क्योंकि हम ज़्यादा दूर दराज जा नहीं सकते, और यदि किसी फैमिली के साथ गाड़ी वाड़ी नहीं है या चीज़ें नहीं है तो वो ज़्यादा दूर तक जा नहीं सकते, बाई ट्रेन या बाई बस या जो भी जाए, तो जो भी चीज़ हो, रोड मेन मुख्य रोड से, सड़क मार्ग से कनेक्टिविटी अच्छी हो आपकी, और ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र से ज़्यादा दूर ना हो, तो ये हमारे लिए एक अच्छा रहेगा कि हम उन पहले जगह आइडेंटिफाई हो, सरकार भी पॉलिसी बनाए इस पर और उस पर जाके वहाँ पे स्थापित हो तो वो अच्छा है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
यदि हम काफ़ी लेवल पे कर सकते हैं, जैसे किसी गांव में हमने कृषि पर्यटक की स्थापना कर दी और आसपास के उसके पाँच दस किसानों का ग्रुप जुड़ा हुआ है और वहाँ पे सैलानी काफ़ी आ रहे हैं, पर्यटन काफ़ी वहाँ पे पहुँच रहे हैं पर्यटक, तो वहाँ के आसपास के पाँच दस गाँवों का विकास होगा, क्योंकि उनके जैविक खेती को बढ़ावा मिलेगा, वहाँ के युवाओं को रोज़गार मिलेगा, तो इस चीज़ के लिए काफ़ी अच्छा असर बनेगा।
हम्म, हम्म, जी, बिल्कुल। चीज़ और मैं आपसे यहाँ पर समझना चाहूँगी, क्या कुछ ऐसे मॉडल विकसित किए गए हैं जो कि काफ़ी लोकप्रिय हो रहे हैं? कोई ऐसे एग्रो टूरिज़्म से जुड़े हुए जो आप बता रहे हैं कि गांव हैं जिनका विकास भी हो रहा है, जिनके बारे में आप यहाँ पर चर्चा करना चाहेंगे?
अभी एग्रो टूरिज्म हम बात कर रहे हैं तो, तो महाराष्ट्र इसमें काफ़ी आगे है।
जी।
महाराष्ट्र के पुणे के आसपास एग्रो टूरिज्म की शुरुआत ही वहीं से हुई है 2004 के आसपास।
हम्म,
ये हमारे देश में थोड़ा प्रचलन कम है, लेकिन विदेशों में ये चीज़ काफ़ी प्रचलित है। लोग काफ़ी गांव में जाते हैं, किसान से जुड़ते हैं। महाराष्ट्र में काफ़ी अच्छा मॉडल है, वहाँ पे बड़े बड़े शहरों के लोग वहाँ जा रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, देख रहे हैं, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें सीख रहे हैं, उनके साथ नाइट स्टे करते हैं और अपने अलग अलग जगहों पे, जैसे हर स्टेट में मिल जाएगा आपको एग्रो टूरिज्म का। जैसे दिल्ली के शहर के नज़दीक बात करेंगे तो हरियाणा के झज्जर मिल जाएगा, दिल्ली में सुमित जी कर रहे हैं, राजस्थान के अंदर खाटू श्याम जी सीकर के आसपास के मंदिर के आसपास मिल जाएगा, पुष्कर के आसपास मिल जाएगा, उत्तर प्रदेश में आगरा के आसपास, जैसे मेजर महानगरीय शहर है ना, यदि वहाँ पे इसकी स्थापना हो, और स्थापना की संभावना भी बहुत है।
हम्म। जी।
इसके लिए हमें युवाओं और जो किसान है फैमिली को आगे आना पड़ेगा और काफ़ी भरपूर संभावना है इसमें।
जी, तो ये क्या एक तरह का बिजनेस मॉडल है या फिर कोई किसान जो कि ऐसी जगह पर जिसमें आपने बताया कि रीच अच्छी होनी चाहिए, गांव से बहुत दूर ना हो, यानी गांव ही हो लेकिन शहर से कनेक्टिविटी भी रहे, तो ये क्या किसान भी इसे डेवलप कर सकता है?
जी।
मान लीजिए मैं एक किसान हूँ, मैं गांव में रहती हूँ और मैं एक एग्रो टूरिज्म का मॉडल विकसित करना चाहती हूँ, तो उसे क्या करना होगा?
जी, जैसे हम बात करते हैं कि हमारे किसान को मार्केट उपलब्ध कराना चाहिए।
हम्म हम्म।
मेजर समस्या आ रही, किसान उत्पादन कितना भी कर लेगा लेकिन उसको मार्केट नहीं मिलेगा।
जी।
तो एग्रो टूरिज्म एक ऐसा व्यवसाय, ऐसा एक मॉडल है जिसके अंदर किसान अपने स्वयं का मार्केट बना सकता है और इसके लिए ज़्यादा आपको मेहनत, ज़्यादा कुछ नहीं करने पड़ेगा।
हम्म हम्म।
आप शुरुआत जैसे भी करेंगे, क्योंकि केमिकल और भागदौड़ तो वो चीज़ बाज़ार में उपलब्ध मिल रही है, तो आप अपने जो भी खेतीबाड़ी है उस क्षेत्र को जैविक और प्राकृतिक में कन्वर्ट करने की कोशिश कीजिए।
जी जी।
थोड़ा थोड़ा सा आप इसके संबंधित प्रशिक्षण लेके उसको कन्वर्ट करिएगा। फिर धीरे धीरे जो भी एग्रो टूरिज्म के जितने भी उद्यम है, जितने इसके पार्ट हैं, उसको आप उसे जोड़िएगा।
हम्म
और जितने भी कृषि की प्रणालियाँ हैं, चाहे डेयरी फार्मिंग है, गोट फार्मिंग है, ड्रिप इरीगेशंस की चीज़ें हो गई, मशीनरीज हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई, फल उत्पादन हो गया, सब्जी उत्पादन हो गया, इन चीज़ों को आप वहाँ से जोड़िएगा। धीरे धीरे इसमें राज्य और राज्य सरकार के काफ़ी आपको सब्सिडी अनुदान भी मिल मिल जाता है।
हम्म
जैसे आप डेयरी फार्मिंग स्थापित स्थापना करना चाह रहे हैं तो आपको डेयरी फार्म में सब्सिडी मिल जाएगी। आप शेड नेट हाउस वही सब्जी उत्पादन के लिए लगाना चाह रहे हैं तो आपको उद्यान विभाग से सब्सिडी मिल जाएगी।
हम्म हम्म।
और आपको फसल उत्पादन, जैविक खेती को प्रमोट, प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार काम करे तो आप प्राकृतिक खेती में वैसे भी आपको फ़ायदा मिल जाएगा।
जी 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 जी।
और इसके अलावा जैसे गोट फार्मिंग हो गई, मुर्गी पालन हो गया, वर्मी कंपोस्ट उत्पादन हो गया, ये जितने भी एग्रीकल्चर के इंटरप्राइज है जो सेकेंडरी है, इन सब पे सरकार की, राज्य सरकार के माध्यम से अनुदान मिलता है।
हम्म
पर आप स्टेप बाय स्टेप, कदम से कदम इसमें शुरुआत करिए, एक एक स्टेप को बढ़ाइए।
हम्म
और सबसे अच्छी बात है, जब आप जैविक खेती और प्राकृतिक खेती शुरुआत कर देंगे तो कंज्यूमर आपके पास शहर के लोग वैसे ही जुड़ने लग जाएंगे और फिर आपकी निरंतर आय होने लग जाएगी।
हम्म। जी जी। मतलब एक तो ये टूरिज़्म हुआ जहाँ पर आप आकर देख सकते हैं कि किस तरीके से ग्रामीण रहते हैं, गांव हमारे कैसे हैं, सब्जियां कैसे उगाई जाती हैं, अनाज कैसे उगाए जाते हैं, पशुपालन क्या है, जो कई बार आप शहरों में लंबे समय से रहते रहते इन सब चीज़ों से कट जाते हैं। दूसरी तरफ किसानों को भी इससे नया बाजार मिलता है और ऐसे में किसानों की आय भी बढ़ाना बहुत महत्वपूर्ण है।
बाजार मिलेगा।
तो इससे किसानों की आय में कैसे वृद्धि होगी, युवाओं को कैसे एक नया विकल्प मिलेगा ग्रामीण परिवेश में रहने वाले युवाओं को?
जी, इसमें क्या है कि जैसे अभी यदि किसान खेती कर रहा है, वो यदि ट्रेडिशनल फसल लगा रहा है तो उसकी एक बार फसल उत्पादन हो गई, मंडी में गई, उसको छः या सात महीने से इनकम आ रही है, तो वो उस पर बरसा उस पर मंडी पे डिपेंड रहता है उसको क्या इनकम आएगी।
हम्म हम्म।
यदि वो कृषि पर्यटक की स्थापना कर लेता है तो उसको निरंतर इनकम आने लग जाएगी। निरंतर इनकम, जैसे उसके पास डेयरी फार्म भी है, पोल्ट्री फार्मिंग भी है, वेजिटेबल उत्पादन भी कर रहा है, फल उत्पादन भी कर रहा है, और अनाज, जितने अपने अनाज और जो तिलहनी फसल लगाएगा उनमें वो फिर वो मूल्य संवर्धित कर सकता है। क्योंकि अभी किसान डायरेक्ट अपना उत्पाद मंडी में क्यों ले जा रहा है, क्योंकि उसके पास नज़दीकी खुद के पास उसका मार्केट नहीं है।
जी जी।
जब एग्री टूरिज्म की स्थापना कर लेगा तो ऑलरेडी अपना खुद का मार्केट बन जाएगा, और खुद का मार्केट बन जाएगा, विजिटर उनके पास आने लग जाएंगे, खुद खरीदने लग जाएंगे। जैसे वो चीज़ वो उनको खिलाएगा वैसे वो चीज़ मांगेंगे भी।
जी जी।
यदि पंद्रह दिन या सात दिन दस दिन से भी कोई भी विजिटर उनके पास भ्रमण करने के लिए जाता है तो वापस आते टाइम आपके स्वाद, आपके खाने का वो अपने एक पंद्रह दिन का लेके भी आता है।
हम्म
तो आपको एक तो वैसे इनकम हो जाएगी, आपका उत्पाद खरीदेगा। दूसरा ये है कि यदि वो आपके पास आ रहा है, खाने खा रहा है, आपके आप चाहे घूमने के उनसे पैसे, फार्म दिखाने का आप पैसे ना लो, लेकिन यदि आप उनको नाश्ता करवा रहे हो, सुबह का खाना खिला रहे हो, दोपहर में खाना खिला रहे हो, शाम को खाना खिला रहे हो, तो ये सारी चीज़ों के लिए आपको पैसा मिलेगा। और यदि आप उनके पास रा, रात्रि में रुकने की भी व्यवस्था करते हैं तो आपको लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये अच्छे वातावरण में आपको इनकम दे के जाएगा।
जी जी।
यदि हम बात कर लेते हैं, यदि किसी किसान ने दो रूम बना लिए हैं और उसके दो फैमिली उनके पास आ रही है, यदि वो दो फैमिली सिर्फ खाना पीना करके यदि पर डे यदि पाँच हज़ार रुपये या दो दिन तीन दिन पाँच हज़ार रुपये भी ले रहा है तो भी उसकी एक अच्छी इनकम निकल के आ रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल। सर, जैसे कि आप बता रहे हैं कि एक अपने आप में मॉडल विकसित किया जा रहा है टूरिज़्म के लिए, कई जगह पर विकसित हो भी चुके हैं, काफ़ी सक्सेसफुल हैं। इस तरह के मॉडल्स को या फिर कहीं एग्री टूरिज़्म को जब हमारे किसान आगे बढ़ाते हैं तो क्या कुछ सावधानियां भी हैं जिसका ध्यान रखना आवश्यक है, क्योंकि आपके पास बाहर से लोग आ रहे हैं, उनके भी कई तरह की आशंकाएं होंगी कि कितना सिक्योर है, कितना शुद्ध है, क्या यहाँ रुकना सेफ है, तो कुछ क्या सावधानियां भी हैं जिन्हें बरतने की आवश्यकता होता है होती है इसमें?
जी जी, आपने बहुत अच्छी बात पूछी, क्योंकि हम यदि जाते हैं तो बाहर फैमिली के साथ जाते हैं, और फैमिली के साथ सबसे पहले हम अपना आपको सिक्योरिटी के रूप में महसूस करते हैं कि हमारे पास सिक्योरिटी कैसी हो।
हम्म
तो जब आप पर्यटक, कृषि पर्यटक की स्थापना करनी हो तो कई प्रकार की, जैसे हम एक एक पॉइंट पे बात करते हुए चलते हैं, जैसे हम उनकी बात में जो जटिलता नहीं हो आपकी कृषि पर्यटन में, जैसे कोई विजिटर, जैसे कोई विदेशी मेहमान आ रहा है या कोई शहरी क्षेत्र से कोई गांव में भ्रमण करने के लिए जा रहा है, तो आपके पास एक ऐसा ट्रांसलेटर या ऐसे कोई बातचीत करने वाला हो, आप अपनी बात उनको नहीं समझा सको, लेकिन जैसे उनके बच्चे कोई पूछना चाह रहे हैं तो एक ऐसा आदमी आपके पास होना चाहिए ताकि उनको एक अच्छा जवाब मिल सके और उस चीज़ से वो जो पर्पज़ आ रहा है वो पर्पज़ उसको सीख सके। दूसरा ये होता है कि आपके परिवहन का आगमन अच्छा होना चाहिए, आपके आसपास के साथी किसानों के साथ तालमेल अच्छा होना चाहिए, आपके पर्यटक के प्रबंधन करने वाली संस्थान के साथ अच्छे संबंध होने चाहिए ताकि वो आपके पास अच्छे अच्छे पर्यटक और टूरिस्ट के लिए आपको मेहमान नवाजी के लिए, हाँ वो आपके लिए वो मददगार होगी।
यानी मेहमान नवाजी जिसे हम हॉस्पिटैलिटी कहते हैं।
आपके पास आप दूर दराज है तो आपके पास चिकित्सा और वो भी संपर्क में होना चाहिए। आपकी जो भी कृषि पर्यटक का जो आपकी स्थापित की उसके चारों तरफ से सिक्योरिटी होनी चाहिए और जो पर्यटक नाइट स्टे करना चाह रहे हैं उनको कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। और आप अपने संचार माध्यम को मजबूत रखिए ताकि उनको भी इसके बारे में आप ज़्यादा जागरूक कर सकें, अवेयर कर सकें। ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रख के ही अपने कृषि पर्यटन की स्थापना करें।
जी, तो जैसा कि आप बता रहे हैं एक तरीके का ये इंडस्ट्री है, व्यवसाय है, तो क्या इसमें किसी तरह के लाइसेंस या किसी परमिशन की भी आवश्यकता होती है, या फिर किसान जैसे खेती अपना करते हैं उसी तरीके से दो कमरे बना लिए खेत में और उसे टूरिज्म से जोड़ दिया, या फिर इसके लिए किसी तरह की लाइसेंसिंग की भी आवश्यकता?
खेतीबाड़ी में कोई लाइसेंस की, जैसे किसान यदि खेती और खेती से जुड़ी हुई गतिविधियां कर रहा है, गोट फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग, मुर्गी पालन, जो शेड नेट हाउस, ड्रिप इरिगेशन, इसके लिए कोई लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है। यदि किसान उसको ब्रॉड लेवल पे लेके जाना चाह रहा है और विदेशी मेहमान भी आए, शहर के लोग भी आए, तो जो अपने टूरिज्म मंत्रालय है तो उसके ऊपर अपना पंजीकरण करवा लेना चाहिए, ताकि आजकल सब सोशल मीडिया और संचार माध्यम का ज़माना है, लोग विजिट करते हैं। यदि आपका वहाँ पे पंजीकरण होगा तो आप उस चीज़ को आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जुड़ेंगे, तो एक वहाँ आप अपना पंजीकरण करवा लीजिए।
जी जी।
जिसमें भारत सरकार का डिपार्टमेंट भी है, पर्यटन मंत्रालय भी है और अपने राज्य सरकार का भी है। और बाकी जितनी भी दूसरी संस्थान है जैसे जो इसको बढ़ावा देती है, जैसे मैं एक माई ट्रिप, कई प्रकार की जो एजेंसियां हैं, ट्रैवल एजेंसियां हैं जो इसको बढ़ावा दे रही है, तो उनके पास भी आप अपना पंजीकरण इस चीज़ की, आपके पास ये डॉक्यूमेंट रहेगा तो आप उनको भी टाई अप कर सकते हैं, इससे जुड़ सकते हैं। और दूसरा, इसके अंदर यदि आप अपने उत्पाद में कुछ मूल्य संवर्धित करना चाह रहे हैं, उपभोक्ता आपसे लेंगे, आप जैसे ही उसको प्रोसेसिंग का काम करने लगे तो इसमें आपको फसाई का लाइसेंस चाहिए। आप अपने लेवल पर कर सकते हैं, लेकिन यदि आपने अपने आसपास के साथी किसानों को भी जोड़ा और आपने जैसे अचार, पिकल्स का भी चीज़ें बनाने लगे, तो आप अपने सेफ्टी, सिक्योरिटी और उनके मानकों के अकॉर्डिंग आप फसाई का लाइसेंस ज़रूर रखें।
जी बिल्कुल, तो ये तो आपने बताया कि किस तरह से आप इसे एक व्यावसायिक रूप देख सकते हैं, लाइसेंसिंग या फिर अगर किसी तरह की सर्टिफिकेशन की आवश्यकता है तो उसके लिए किसान क्या कर सकते हैं। आगे मैं आपसे जानना चाहूँगी कि एक किसान की दृष्टि से इस क्षेत्र में किस तरह की चुनौतियाँ हैं, क्योंकि उसके लिए भी अपने आप में एक नया क्षेत्र है, वो फसलें उगाना जानता है, मंडियों तक जाना जानता है, बेचना जानता है, लेकिन जब टूरिज़्म की बात करते हैं तो ये एक अलग ही सेक्टर हो जाता है। तो क्या किसान के लिए भी किसी तरह की इस इस क्षेत्र में चुनौतियाँ रहती हैं?
जी, किसान को शुरुआत में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यदि वो इस एकदम ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दिया है या ज़्यादा पैसा लगा दिया, उसके पास टूरिस्ट नहीं आए तो ये इकोनॉमिकल रूप से वो कमज़ोर हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले यही है कि इसके संबंधित वो जागरूकता ले, प्रशिक्षण ले और फिर एग्रो टूरिज्म के अलग अलग कंसेप्ट को, हर चीज़ को जाने। क्योंकि जब आप एग्रीकल्चर की कई प्रणालियाँ आप स्थापित कर देंगे तो आप एक अपने पास काम बढ़ जाएगा। एक तो आप एक दो फसल लगा रहे हैं, आपके पास थोड़ा समय मिल रहा है, लेकिन आप पशुपालन भी कर रहे हैं, गोट फार्मिंग कर रहे हैं, मुर्गी पालन कर रहे हैं, कई प्रकार की खेती बाड़ी की गतिविधियाँ आपसे जुड़ी हुई है और आपके पास टूरिस्ट भी आ रहे हैं, उनको भी विजिट करवाना है, तो आप एकदम आपका शेड्यूल बहुत टाइट हो जाएगा। तो इसमें आपको कदम से कदम रखना है और बातचीत करते हुए चलना है। और बाकी समस्या यही है कि आप जो भी चीज़ कृषि पर्यटक की स्थापना करें तो पूरी प्लानिंग, लेआउट और डिज़ाइन के बेस पे करें, एक साथ पैसा ना लगाएं, आप धीरे धीरे पैसा लगाएं। ऐसा नहीं हमने सीधे दस रूम का हॉल बना दिया, नाइट स्टे के लिए कॉटेज बना लिया, हमारे पास आ ही नहीं रहे हैं। आप अपने आय के अकॉर्डिंग उसमें उतना इन्वेस्ट करें। आपके पास सौ रुपये की इनकम हो रही है तो आप उसमें फोर्टी परसेंट इन्वेस्ट करें, सिक्सटी परसेंट आपके पास रखें, क्योंकि समय ऐसा आता है कि कभी आपके पास रेगुलर कस्टमर भी ना मिले, तो ये सारी चीज़ें आप उस हिसाब से प्लानिंग करके अपने जो भी समय उसके साथ काम करें।
जी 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 बिल्कुल। तो, सर यहाँ पे ये भी जानना चाहूँगी क्योंकि ये पर्यटन की बात हो रही है तो आप ठीक है, आपने बताया कि कैसे पशुपालन कैसे होता है, फसलें कैसे उगाई जाती हैं, पर्यटक आएँ और सब्जियाँ तोड़ें या फिर देखें कि कैसे उन्हें बनाया जाता पकाया जाता है, ये बहुत प्रकृति से जुड़ने का एक तरीक़ा भी है। लेकिन लो पर्यटकों को इंगेज रखने के लिए या यानी उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा गतिविधियों से जोड़ने के लिए क्या-क्या ऑप्शन हो सकते हैं, क्या-क्या विकल्प हो सकते हैं एग्री टूरिज्म में?
जी, जैसे पर्यटक आपके पास विजिट करने आते हैं तो आप उनकी जो भी उनको आप एक किचन उपलब्ध करवा दीजिए, और या यदि वो खुद खाना बनाना चाहते हैं तो उनको बोलिए आप अपना अनाज जो भी सब्जी वब्जी निकाल के लेके आइएगा, हम आपको बना के खिलाएंगे।
हम्म। हम्म।
यदि आपको ये किचन है, आप उसको आप अपनी सब्जी लाएँ, बनाएँ, खाएँ, आराम से रहें, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। और दूसरा ये है कि आप उनको एक अच्छी गुणवत्ता युक्त दें। सबसे बड़ी बात होती है किसान का और उपभोक्ता का आपस में विश्वास और आपसी तालमेल, और ये आपका अच्छा होना चाहिए। यदि वो आपको अच्छे से करके जाएंगे तो अच्छा उनका विजिट रहेगा, अच्छा प्लान रहेगा, तो आपको एक अच्छा संदेश भी दे के जाएंगे और आपको अच्छा ये आय का एक स्रोत भी दे के जाएंगे।
जी जी।
तो आपका आपसी तालमेल, विश्वास और ये अच्छा होना चाहिए। उनको कोई आपस में कोई वहाँ की कोई परेशानी, सिक्योरिटी के मामले में कोई वहाँ पे कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, उनको अच्छा फील होना चाहिए। उनके साथ जो भी कोऑर्डिनेटिंग सपोर्टिंग स्टाफ आता है उनको भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हमने जैसे विजिटर की व्यवस्था कर दी, बाकी साथ ही आ रहा उसके लिए हमारे पास कोई प्लान नहीं, हम उसके लिए अलग अलग बात कर रहे हैं, तो वो वैसी नहीं होनी चाहिए। उनको अच्छा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, ये जो उनको फैमिली वाला फील होना चाहिए।
बिल्कुल।
जैसे वो ऐसा आ गए, जैसे बच्चे जा रहे हैं तो उनको ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने दादा दादी के साथ खेल रहा हूँ, मैं अपने परिवार के साथ खेल रहा हूँ, मैं दूध निकाल के आ रही है दादी तो मैं उनके साथ साथ चल रहा हूँ, मैं बच्चों के साथ छोटे छोटे गाय बछड़ों के साथ, ऐसा नहीं हम बाउंडेशन लगाते हैं आप हमारे गाय के पास नहीं जा सकते, बकरी को हाथ नहीं लगा सकते, खेत में मत घुसिए, ये सारी चीज़ें बाउंडेशन उनके जो साथ विजिटर आ रहे हैं उनके साथ नहीं होनी चाहिए।
हम्म, हम्म, जी, जी, बिल्कुल।
आप जितना प्यार से तालमेल से रखेंगे उतना ही आपके लिए एक अच्छा स्थापित होगा।
यानी ए, एक तरह का जो सोशल फैब्रिक है वो भी बेहतर होता है, मजबूत होता है, उसे भी हमें जानने का मौका मिलता है।
हाँ, बहुत ज़रूरी। और इसके साथ एक और मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा कि जैसे आप उनको कल्चर गतिविधियों में शामिल करिए, जो आपकी जिस क्षेत्र में आपका है, आप उनको सांस्कृतिक चीज़ें, सांस्कृतिक जो वहाँ की गतिविधियाँ, उनका पहनावा है और वहाँ उनका देसी खान पान है, उसको ज़रूर शामिल करिएगा, तभी वो उनको अपनापन सा फील होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी। कैलाश जी, बहुत सारी बातें आपने बताई और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लग रहा है ये, काफ़ी रोचक लग रहा है। मुझे लगता है कि ख़ास तौर पर बच्चों में बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती होगी जब आपके इस तरह के फार्म्स में या फिर एग्रो टूरिज्म से बने हुए मॉडल्स में पहुंचते होंगे। इसका भविष्य किस तरह का देख रहे हैं जब से इसकी शुरुआत हुई, जो कि अपने आप में नया कॉन्सेप्ट इसे कहा जा रहा है, अभी हमारे देश में भविष्य इसका किस तरह का दिखाई दे रहा है?
जी, नया कॉन्सेप्ट है। आने वाले फ्यूचर में अच्छा भविष्य है।
हम्म।
जिस प्रकार हम शहरों में देखते हैं, ग्रामीण से युवाओं की तरफ पलायन शहर की तरफ हो रहा है, गांव में लगातार इनकम के लिए मौसम मौसम किसानों को काफ़ी परेशानी हो रही है। जो युवा है वो खेती से हटके जा रहे हैं, दूर की तरफ जा रहे हैं, खेती करना नहीं चाह रहे हैं, किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाह रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
यदि उनके लिए यदि एक नया उनको जागरूकता हो, नया मैसेज हो, तो उनके लिए बहुत अच्छा भविष्य है।
जी।
क्योंकि आज हम खुद शहर में रह रहे हैं, हमें खुद को ये चीज़ फील होती है कि चलो गाँव में चलते हैं, दो दिन रुकें, गांव की तरफ भागें।
हम्म।
वैसे शहरी लोगों को फील हो रहा है, लेकिन उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है।
हम्म।
वो प्लेटफॉर्म किसान, किसान के आने वाले जनरेशन बच्चे वो उस चीज़ को दे सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
आप एक अच्छा मॉडल तैयार करिए। आप एक ही एक ही इंटरप्राइज पे आप मत सेटअप हो रही है। आपने किसान के बेटे हो तो आपने डेयरी फार्म खोल दिया, आपने बकरी पालन खोल दिया, आप एक ही मत सेटअप होइए, आप अलग अलग सारी चीज़ें करिए।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
आपके पास उपभोक्ताओं को लेके आइए, आप उसी चीज़ से सीखिए और उनको नए नए आपके आय के स्रोत जनरेट करिए।
हम्म, हम्म।
तो ये एक तो ये एक, एक अच्छा भविष्य है इसके अंदर।
हम्म,
यदि इसमें युवा और क्योंकि आजकल वैसे हम देख रहे हैं कि आईआईटी के सेक्टर और काफ़ी जो इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट के इसमें आ रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा भविष्य है इसके अंदर।
हम्म। सर, जैसा कि आपने बताया, काफ़ी सुनहरा भविष्य दिखाई दे रहा है और अब शहरों में रहने वाले लोग प्रकृति के करीब जाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि हमारे देश के गांव कैसे हैं, किसान कैसे खेतों में फसल उगाते हैं, कैसे हमारी थाली तक ये भोजन पहुंचता है, और इसमें एग्रो टूरिज्म की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमें तमाम जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद मैम।
तो ये था हमारा आज का सरकार आपके साथ, जिसमें हमने आपको विस्तार से जानकारी दी एग्रो टूरिज्म के बारे में, इसके तमाम आयामों के बारे में आपको बताया। किसान खेती के साथ साथ एग्रो टूरिज्म से भी जुड़ सकते हैं और इससे भी अपनी आय में वृद्धि कर सकते हैं। साथ ही पर्यटकों के लिए भी एक ये बेहतर और नया विकल्प सामने आ रहा है। आशा करते हैं कि आज का कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपके कोई सुझाव हैं या फिर आप किसी विषय पर चाहते हैं हम सरकार आपके साथ लेकर आएँ, तो आप हमें ईमेल ज़रूर करें। हमारा ईमेल आईडी है Sarkar Aapke Saath at the rate Gmail dot com.
आप Facebook के माध्यम से भी हमें संपर्क कर सकते हैं। इसके लिए Facebook पर जाएं, सर्च बॉक्स में हिंदी में टाइप करें सरकार आपके साथ, हमारा पेज खुल जाएगा जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। वॉल पर या मैसेंजर के माध्यम से आप अपने सवाल, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे टोल फ्री नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। जी हाँ, हमारा कॉल सेंटर नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य। हमारे कॉल सेंटर नंबर पर सोमवार से शनिवार सुबह छः बजे से रात दस बजे के बीच किसी भी समय आप कॉल कर सकते हैं और अपनी राय, अपने सवाल इस पर रिकॉर्ड करवाएं। इसी के साथ यहाँ लेंगे आपसे इजाज़त। सरकार आपके साथ में एक नए विषय के साथ, एक नई योजना की जानकारी के साथ फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक आप बने रहें दूरदर्शन किसान के साथ। नमस्कार।